Hello friends, welcome to arts info. मेरा नाम रीता चौधरी है। आशा करती हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। ऐसे ही अपना और अपने परिवार वालों का ध्यान रखें, स्वस्थ रहें, अच्छे रहें, मस्त रहें। आज का video continuous renal replacement therapy के Types के ऊपर है कि types of crrt क्या है, इससे पहले crrt क्या है, किस कंडीशन में crrt को यूज़ करते हैं, कौन-कौन से रिप्लेसमेंट सॉल्यूशन यूज़ करते हैं, ये मैं पहले बता चुकी हूँ। तो आज शुरू करते हैं types of crrt। सबसे पहले बता दूं कि crrt जो है फोर Types की होती है। सबसे first slow continuous ultrafiltration, second continuous veno venous haemofiltration जिसे शॉर्ट फॉर्म में CVVH बोलते हैं, एंड थर्ड है कंटिन्यूस वीनो वीनस Hemodialysis जिसे CVVHD बोलते हैं, एंड फोर्थ है कंटिन्यूस वीनो वीनस हीमोडायफिल्ट्रेशन जिसे CVVHDF बोलते हैं। तो crrt च-, चार प्रकार की होती है। नेक्स्ट आता है, हम स्टार्ट करते हैं स्लो कंटिन्यूस अल्ट्राफिल्ट्रेशन है, it's short form is SCUF। ये जो स्लो कंटिन्यूस अल्ट्राफिल्ट्रेशन जो dialysis है, crrt है, ये जब भी किसी पर्सन के अंदर ओवर फ्लूइड हो जाता है और जो यूरेमिया नहीं होता, विदाउट यूरेमिया का पेशेंट होता है और ओवर फ्लूइड होता है बॉडी, बॉडी में, तब इसको यूज़ करते हैं। मेनली जो SCUF है ये हार्ट डिजीज़ के पेशेंट को या हार्ट से रिलेटेड कोई डिजीज़ होती है उन लोगों को यूज़ करते हैं। और यहाँ पर ultra filtration process apply, application apply, principle apply होता है, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ क्या यूज़, अ, सिर्फ और सिर्फ क्या निकालते हैं हम, वाटर को रिमूव करते हैं पेशेंट की बॉडी से, एक्स्ट्रा वाटर जो होता है पेशेंट की बॉडी में उसको रिमूव करते हैं, ठीक है। और ये हाइपरवोलीमिया पेशेंट में भी यूज़ की जाती है, हार्ट की सर्जरी वाले पेशेंट में भी यूज़ की जाती है। इस प्रोसेस में हमें ब्लड और इफिलेंट पंप की नीड होती है। इसके अलावा यहाँ पर डायलिसेट और रिप्लेसमेंट सॉल्यूशन की नीड नहीं होती, ठीक है। यहाँ पर ब्लड फ्लो रेट जो है ये 150 एम एल पर मिनट लिखा है मैंने, लेकिन देखिए ये कोई श्योर नहीं है कि 150 एम एल पर मिनट होगा। ये डिपेंड करता है कि पेशेंट की कंडीशन कैसी है और जो भी फिजिशियन है, जो भी पेशेंट को crrt के लिए एडवाइस कर रहा है, वो क्या मतलब, अ, बताता है कि कितना रेट करना है, क्या नहीं करना है, उसके अकॉर्डिंग होता है। तो इसीलिए मैं बता रही हूँ प्रैक्टिकल में और थ्योरी में थोड़ा डिफरेंस होता ही है। यहाँ पर जो नेक्स्ट है ये आपका डायग्राम है, इसी का SCUF का जो मैंने यहाँ पर बनाया है, मतलब दिखाया है गूगल से लेके। यहाँ पर ब्लड पंप है और यहाँ पर इफिलेंट पंप इसमें दिखाई गई है। अदर पंप क्योंकि यूज़ नहीं करते तो यहाँ पर दिखाई नहीं गई है। यहाँ पर डायलाइजेट और, अ, रिप्लेसमेंट सॉल्यूशन भी यूज़ नहीं करते तो वो भी नहीं दिखाए गए हैं। तो इस तरीके से ये डायग्राम है, तो आप इसे देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सॉरी नेक्स्ट टाइप है इसका कंटिन्यूस वीनो वीनस हीमोफिल्ट्रेशन, जिसे हम शॉर्ट फॉर्म में क्या बोलते हैं, CVVH बोलते हैं। ये इसमें क्या होता है, it removes large volume of fluid mainly. इसमें भी बहुत अधिक मात्रा में, मतलब जो भी एक्स्ट्रा पानी होता है उसको, जब किसी पेशेंट के अंदर बहुत ज़्यादा पानी होता है तब इसको रिमूव किया जाता है। किस पेशेंट में, किडनी वाले पेशेंट की बात कर रही हूँ, ठीक है।
ये जो इफ़ेक्टिव मेथड है रिमूवल ऑफ लार्ज मॉलिक्यूल, ठीक है, इसके द्वारा लार्ज मॉलिक्यूल के को रिमूव करने के लिए ये इफेक्टिव मेथड है। इसमें क्या होता है, सॉल्यूट क्लियरेंस अकर्स बाय, देखिए पहला जो प्रोसेस था उसमें क्या था, केवल और केवल स्कफ में अल्ट्रा फिल्ट्रेशन हो रहा था, ठीक है। अल्ट्रा फिल्ट्रेशन मीन्स पानी निकल रहा था। यहाँ पर क्या है, लार्ज वॉल्यूम फ्लूइड भी निकलेगा, लार्ज मॉलिक्यूल्स भी निकलेंगे, और यहाँ पर ये क्या कह रहा है, solute clearance occurs by convection. Solute का जो क्लियरेंस होता है, सॉल्यूट मीन्स दो चीज़, मान लीजिए कि नमक और चीनी का घोल है, ये पानी है, ठीक है, और पानी है और इसमें नमक मिलाया, तो नमक जो कि पानी में घुल रहा है तो ये क्या है, सॉल्यूट है, और पानी जो कि नमक को घोल रहा है ये क्या है, सॉल्वेंट। तो ये क्या कह रहा है, ये सॉल्यूट की क्लियरेंस होती है इसमें कन्वेक्शन के द्वारा। Solute are carried along with the bulk flow of fluid in hydraulic induce ultrafiltration of blood. Next ये क्या कह रहा है, नीड रिप्लेसमेंट सॉल्यूशन। फर्स्ट वाले में स्कफ में ना तो डायलिसेट सॉल्यूशन की नीड थी ना ही कोई रिप्लेसमेंट सॉल्यूशन की, लेकिन CVVH में रिप्लेसमेंट सॉल्यूशन की नीड होती है क्योंकि ये इस रिप्लेसमेंट सॉल्यूशन के थ्रू कन्वेक्शन का प्रोसेस होता है। इसके अलावा जो पंप यूज़ होती हैं इसमें, यहाँ पर क्या है, ब्लड पंप, रिप्लेसमेंट पंप और इफिलेंट पंप। अब आप इस कफ में और इसमें यहीं से देख लीजिएगा कि वहाँ पर इफिलेंट और ब्लड पंप की नीड थी, यहाँ पर एक पंप और जुड़ गई, रिप्लेसमेंट पंप। वहाँ पर इस कफ में केवल अल्ट्रा फिल्ट्रेशन था, यहाँ पर कन्वेक्शन और अल्ट्रा फिल्ट्रेशन दोनों आ गए प्रिंसिपल। डायलाइजेट फ्लूइड यहाँ पर न-, की ज़रूरत नहीं होती। इसके अलावा plasma water and solute remove by, देखिए प्लाज्मा वाटर सॉल्यूट जो है वो किसके थ्रू रिमूव होंगे, कन्वेक्शन के द्वारा, और जो भी एक्स्ट्रा पानी होगा प्लाज्मा में वो किसके थ्रू रिमूव होगा, अल्ट्रा फिल्ट्रेशन के द्वारा। नेक्स्ट है blood flow rate greater than 100 M L per minute. देखिए इसके एक रेंज बताई गई है कि इस कफ में 150 एम एल पर मिनट होना चाहिए और इसमें 100 एम एल पर मिनट से ज़्यादा होना चाहिए, लेकिन फिर भी यही बात आके अटकती है कि ये डिपेंड करता है कि उस समय, क्योंकि CRRT इमरजेंसी मतलब बहुत ही क्रिटिकल पेशेंटों में की जाती है, तो ये डिपेंड करता है कि जो भी फिजिशियन है, जो भी मतलब डॉक्टर है, वो क्या एडवाइस कर रहा है और पेशेंट की कंडीशन कैसी है, उसी के अकॉर्डिंग हम इसे, अ, ब्लड फ्लो रेट को सेट करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है अल्ट्रा फिल्ट्रेशन रेट जो है यहाँ पे 20 से 2200 एम एल पर आवर दिया हुआ है, लेकिन totally depend upon the physician advice according to patient condition. Replacement fluid जो है यहाँ पर कितना है, वन मतलब मीन्स कि 1 लीटर से two M, two litre per hour, ठीक है। इसके बाद यूज़ बाइकार्बोनेट वेस्ट और लैक्टेट वेस्ट सॉल्यूशन, इसमें हम इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन और बाइकार्बोनेट और लैक्टेट वेस्ट सॉल्यूशन को यूज़ करते हैं। ये जो डायग्राम है यहाँ पर सीधे सिंपल बेस पे हमने बताया है कि यहाँ पे हमें किसकी ज़रूरत होती है, इफिलेंट पंप की, ब्लड पंप की, ठीक है, और हमारी रिप्लेसमेंट पंप की नीड होती है। तो ये इसका एक डायग्राम है, ये आप यहाँ पर इसे देख सकते हैं। इसके अलावा अब हम आ जाते हैं कंटिन्यूस वीनो वीनस Hemodialysis पे। ये क्या है? It is a continuous form of hemodialysis. जैसे हमारी dialysis होती है वैसे ही ये उसी की कंटिन्यूस फॉर्म है dialysis की। Require dialysate solution and create concentration gradient for diffusion. यहाँ पर डायलिजेट सॉल्यूशन की नीड होती है। अभी तक इस कफ में और CVVH में डायलिजेट सॉल्यूशन की नीड नहीं थी, लेकिन यहाँ पर डायलिजेट सॉल्यूशन की नीड है। किसके लिए? कंसंट्रे-, कंसंट्रेशन ग्रेडियंट को क्रिएट करने के लिए डिफ्यूज़न प्रोसेस, डिफ्यूज़न प्रोसेस में। सो डायलिजेट सॉल्यूशन यूज होता होगा, रिप्लेसमेंट सॉल्यूशन की नीड नहीं होगी इसमें। इसके अलावा यहाँ पर blood dialysate and effluent pump, पहले इस कफ में हमें केवल ब्लड पंप की नीड थी और इफ्लुएंट पंप की नीड थी। दूसरे प्रोसेस में हमने रिप्लेसमेंट पंप को और ऐड कर दिया था, ठीक है, लेकिन दोनों ही प्रोसेस में डायलिजेट सॉल्यूशन की नीड नहीं थी, लेकिन यहाँ पर डायलिजेट सॉल्यूशन की नीड है और यहाँ पर रिप्लेसमेंट पंप की नीड नहीं है, क्योंकि यहाँ पर हम डायलिजेट सॉल्यूशन को यूज़ कर रहे हैं तो हमें किसकी नीड है? डायलिजेट, अ, अ, डायलिजेट पंप की नीड है। अगर रिप्लेसमेंट सॉल्यूशन को यूज़ करते तो हमें रिप्लेसमेंट पंप की नीड होती, ठीक है। देन है plasma water and solute, same procedure जो कि CVVH में था कि प्लाज्मा वाटर किससे रिमूव होगा, अल्ट्रा फिल्ट्रेशन से, और जो सॉल्यूट्स हैं वो किसके द्वारा रिमूव होंगे, डिफ्यूज़न के द्वारा। हमेशा ध्यान रखिएगा अगर पानी निकलने की बात आती है dialysis में तो वो अल्ट्रा फिल्ट्रेशन के ही द्वारा रिमूव हो रहा है। नेक्स्ट है CVVHD is effective method for removal of small to medium size molecule. देखिए अगर हम CVVH की बात करते हैं तो वहाँ पर हम लार्ज मॉलिक्यूल को रिमूव कर रहे थे, लेकिन ये जो CVVHD है, ठीक है, इसके थ्रू हम स्मॉल और मीडियम साइज के मॉलिक्यूल्स को रिमूव करते हैं। ब्लड फ्लो रेट जो है यहाँ पर 80 से 200 एम एल पर मिनट है। अल्ट्राफिल्ट्रेशन रेट जो है ये भी कितना है, 20 से 100 एम एल पर आवर, लेकिन totally depend upon the patient condition and according to physician advice. Dialysate use to create concentration gradient across the semi permeable membrane as like first CVVH. Dialysate flow rate जो है यहाँ पर कितना है, 600 टू 1800 एम एल पर आवर, लेकिन ये भी doctor according to doctor advice. अब यहाँ पर हमने कौन सा, कौन कौन सी पंप यूज़ की है, यहाँ पर हमने यूज़ की है डायलिजेट पंप। देखिए डायलिजेट पंप, इफ्लुएंट पंप और एक हमारी ब्लड पंप होगी जो कि हमें यहीं कहीं पर दिख जाएगी। आ, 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 आ। हाँ, यहाँ पे ये तो एक्सेस पंप हो गई। आ, हाँ, ये ब्लड पंप आपको यहाँ पे दिख जाएगी। वैसे यहाँ पर भी देख सकते हैं, मुझे दिखाई नहीं दे रही है, लेकिन आप इसको डायग्राम को थोड़ा सा बड़ा करके देखेंगे तो आपको यहाँ पे ये दिख जाएगी ज़रूर, ठीक है।
पूरा, ये पूरा डायग्राम है बिग फॉर्म में, जिसे आप देख सकते हैं। ये इसका दूसरा भी डायग्राम दे रखा है मैंने। अब आते हैं हम अपने पॉइंट पे। यहाँ पे देखिए अलग से भी एक और डायग्राम दे रखा है डायलाइजेट इफ्लुएंट के लिए। नेक्स्ट हम आते हैं continuous venovenous hemodiafiltration fourth type पे। ये क्या है, कंबाइंड फॉर्म है किसकी, CVVH की, मतलब CVVH और CVVHD की, ठीक है। और इसके अलावा यहाँ पे सॉलिड रिमूव होंगे डिफ्यूज़न, डिफ्यूज़न और कन्वेक्शन के प्रोसेस के द्वारा, क्योंकि CVVH में सॉल्यूट किसके द्वारा, डिफ्यूज़न के, कन्वेक्शन के थ्रू हो रहे थे और CVVHD में डिफ्यूज़न भी हो रहा था। तो यहाँ पर जो सॉल्यूट है वो दोनों के ही द्वारा, मतलब लार्ज सॉल्यूट भी रिमूव होंगे, स्मॉल भी और मीडियम साइज़ के सॉल्यूट्स भी इस CRRT के द्वारा हम रिमूव कर सकते हैं। यहाँ पर रिप्लेसमेंट सॉल्यूशन और डायलाइजेट फ्लूइड दोनों की नीड होगी। अभी तक ना ही तो रिप्लेसमेंट फ्लूइड की और डायलाइजेट फ्लूइड की एक साथ नीड नहीं हुई थी। CVVH की बात करते हैं तो वहाँ पर रिप्लेसमेंट की सॉल्यूशन की नीड थी, और अगर हम CVVHD की बात करते हैं तो वहाँ पर डायलाइजेट की, लेकिन यहाँ पर दोनों ही कंबाइंड हो गए। यहाँ पर CVVH और CVVHD है तो यहाँ पर डायलाइजेट सॉल्यूशन की भी और रिप्लेसमेंट फ्लूइड की भी नीड होगी। रिप्लेसमेंट फ्लूइड जो है 500 हंड्रेड एम एल पर आवर के हिसाब से यूज़ किया जाता है और डायलाइजेट फ्लूइड जो है वो वन लीटर पर आवर के हिसाब से यूज़ किया जाता है। पंप की बात करते हैं तो चारों तरह की पंप रिक्वायर्ड रहेंगी इसमें, जैसे blood pump, dialysate pump, replacement और इफ्लुएंट पंप, क्योंकि यहाँ पर ब्लड पंप और इफ्लुएंट पंप तो यूज़ होती होती हैं, लेकिन क्योंकि डायलाइजेट और रिप्लेसमेंट फ्लूइड भी यूज़ हो रहा है तो चारों तरह की पंप की नीड होगी। Blood flow rate hundred to one eighty M L per minute होगा, डायलाइजेट फ्लो रेट जो है fifteen to forty M forty five M L per minute होगा। देखिए वैसे तो मैं ब्लड फ्लो रेट और डायलाइजेट फ्लो रेट नहीं लेकर आती, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट ने मुझसे बोला था कि मैडम एक कम से कम एक आइडिया दे दीजिए, उस बेस पे मैं इसको लेकर आई हूँ, क्योंकि ये टोटली जब dialysis CRRT करते हैं तो ये टोटली डिपेंड करता है कि फिजिशियन क्या एडवाइस करता है अकॉर्डिंग टू पेशेंट कंडीशन, ठीक है। यहाँ पर देखिएगा, अगर आपको देख पा रहे हो, ये डायग्राम में मैंने सारा दिया है, ब्लड पंप का भी दिया है, रिप्लेसमेंट पंप का भी दिया है, फिलेंट पंप का भी दिया है और डायलाइजेट पंप का भी दिया हुआ है, ठीक है। और भी इसके डायग्राम दिए हुए हैं और मैं इसको थोड़ा सा बिग करके दिखा दूंगी जिससे कि आप जब देखेंगे इसको तो आपको दिक्कत ना हो। ये देखिए, ठीक है। इसके अलावा आप इसको भी देख सकते हैं। यहाँ पर आपको सभी तरह की पंप मिल जाएंगी। ये मैंने अलग-अलग तरह से डायग्राम गूगल से उठा के आपको इसलिए दिए हैं कि कहीं पर भी कंफ्यूजन ना रहे, ठीक है। तो I think कि बाकी आज के लिए इतना ही रहने देते हैं। ये था आज का वीडियो। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.